तो आज हम योग दर्शन के दूसरे पाद के 21वें सूत्र की चर्चा करेंगे। 21वां सूत्र कहता है, तदर्थ एव दृश्यस्य आत्मा। ऊपर वाला सूत्र था, दृष्टा दृश्य मात्र शुद्धोपि प्रत्ययानुपश्य। अर्थात दृष्टा पुरुष आत्मा दृश्य मात्र है केवल केवल मात्र देखने वाला है और कुछ नहीं करता। शुद्ध होते हुए भी प्रत्ययानुपश्य, बुद्धि जो दिखाती है उसको देखता रहता है। तो इसलिए बुद्धि के दिखाए को ही देख रहा है, इसीलिए तो ये भ्रांति होती है कि मैं ही बुद्धि हूँ। और उसी बात को आगे कहते हैं, तदर्थ एव दृश्यस्य आत्मा। अरे उसी के लिए, उस पुरुष के लिए ही तो इस दृश्य की आत्मा है, अर्थात स्वरूप है। दृश्य कौन? संसार। दृश्य जो संसार भोग रहे हैं हम, दिखाई दे रहा है, उस संसार की आत्मा आत्मा यानी कि उसका अस्तित्व, उसका होना, ये तदर्थ है, वो उसी के लिए है, पुरुष के लिए है, आत्मा के लिए है। यानी ये जो पूरा का पूरा संसार है ना, ये मेरे लिए बनाया गया है। मेरा अपना एक विचार है इससे संबंधित, और जिस दिन ये विचार मुझे समझ में आया, थोड़ा सा जीवन में परिवर्तन आया। विचार ये है कि हमें लगता रहता है कि हम भी कोई जरूरी है क्या इस संसार में? दुनिया में अगर सबसे तुच्छ कोई हो सकता है तो वो मैं हूँ, वो हम हैं। हमसे भगवान ने पूछा नहीं कि हमें संसार में आना है या नहीं आना है, बस संसार में भेज दिया। हमें संसार में पूछा नहीं गया कौन से माता पिता चाहिए, बस जो हमारे अनुकूल थे, जो हमारे कर्मों पर ठीक बैठ रहे थे, वो हमें दे दिए। अगर मुझे पता होता कि मुझे कौन से माता पिता चाहिए, या मेरे से पूछा गया होता कि मुझे जन्म लेना भी है कि नहीं लेना है, तो मैं तो मना कर देता, मुझे नहीं लेना जन्म। मतलब मेरे से पूछे बिना ही सब कुछ हो गया। इतना चलता है मेरा संसार में। मेरा क्या अस्तित्व, क्या तुच्छ हूँ मैं, मेरा जीवन। सबसे अधिक मनुष्य अपने जीवन को तुच्छ समझता है। मैंने किसी जीव, जानवर, पशु पक्षी को आत्महत्या करते नहीं देखा। किन्हीं का स्वभाव ही हो कोई एक के बिना दूसरा नहीं जी सकता तो बात अलग है, लेकिन वो इसलिए नहीं जी सकता क्योंकि वो संतान उत्पत्ति नहीं कर सकते, तो ईश्वर की तरफ से ऐसी व्यवस्था है उनके भीतर कि वो नहीं रहेंगे एक के बिना दूसरा। लेकिन किसी ने ये सोचकर कभी आत्महत्या नहीं कि क्या अब जीवन जीने से क्या बेकार है जीवन, चलो छोड़ देते हैं इस संसार को। लेकिन मनुष्य एक ऐसा जीव है जो सोचता रहता है, अरे मैं भी संसार में क्या महत्व रखता हूं, मैं तो तुच्छ हूँ, अब तो संसार छोड़ ही देना ज्यादा बेहतर है। क्यों वो सोचता है? क्योंकि उसे अपना महत्व ही नहीं पता।
लेकिन अगर एक बार प्रकृति को और ईश्वर की व्यवस्था को देखें तो इस दुनिया का सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति, वस्तु यदि कोई है तो वो मैं हूँ। मैं सबसे महत्वपूर्ण हूँ। आप सोचेंगे वो कैसे? ये ठीक ऐसे ही होता है जैसे एक विद्यालय में छोटा बच्चा पढ़ता है, वो सोचता है सबसे तुच्छ कौन? मैं। जब चाहे अध्यापक को गृह कार्य दे देते हैं, कितना भी दे देते हैं, बस उनका क्या जाता है, उनको करना थोड़ा ही है गृह कार्य, होमवर्क तो उनको थोड़ी करना है, वो तो दे करके चले गए घर। जब चाहे पिटाई हो जाती है, डांट पड़ जाती है, सारा लिखना पढ़ना हमें पड़ता है, रोज विद्यालय आओ, रोज जाओ, अध्यापकों की मर्जी, जब चाहे छुट्टी ले लेते हैं, पर नहीं। अध्यापकों से पूछेंगे तो दरअसल उनको यही लगेगा, उनसे पूछेंगे तुम क्या बनना चाहते हो, तो वो यही कहेंगे हम छात्र बनना चाहते हैं। कितना आनंददायक जीवन है इनका, इन्हें कुछ सोचना ही नहीं है, घर से टिफिन पैक होके आता है, फीस माता पिता जमा कर देते हैं, इन्हें समस्या ही नहीं है क्या पढ़ाना है क्या नहीं पढ़ाना है, बस जो पढ़ा रहे हैं वो देखते जाना है और लिख लेना है। सबसे अच्छा जीवन इन बच्चों का है, चाहे आप प्रिंसिपल से पूछिएगा वो भी यही कहेगा। और अगर सबसे मिलकर के आप ये पूछेंगे कि ये विद्यालय किसके लिए बना, क्या उद्देश्य है इस विद्यालय का, तो सब एक मत से कहेंगे ये छात्र ही इस विद्यालय का उद्देश्य है, छात्रों के लिए ही विद्यालय खुला है ये। तो छा-, विद्यालय छात्रों के लिए है। ये अगर दुनिया चल रही है, दुनिया में सरकारें हैं, अब जो आम जनता क्या है वो सोचती रहती है हम तो तुच्छ हैं, बेकार हैं, सरकार के जब मन में जो चाहे कर दे। लेकिन अगर एक आदर्श सरकार देखा जाए तो आदर्श सरकार की दृष्टि से सबसे मुख्य यदि कोई है तो वो है प्रजा। प्रजा के लिए सब कुछ हो रहा है, प्रजा के लिए इतना सारा तंत्र खड़ा किया गया है, प्रजा मुख्य है। पर वो सोचती है मैं क्या मुख्य हूं, मुख्य तो सरकार है, पर ऐसा नहीं है आदर्श सरकार में। ऐसे ही संसार में भी ईश्वर मुख्य नहीं है, प्रकृति ये संसार भी मुख्य नहीं है, मैं मुख्य हूं, मेरे लिए बना है ये सब संसार, मेरे लिए इसकी रचना हुई है। मैं ना होता तो दुनिया बनाता क्या भगवान? नहीं बनाता। तो भगवान से अगर पूछ करके देखा जाए कि भैया क्यों इतना सारा तामझाम, तो वो यही कहेगा कि ये जो नीचे जीव बैठे हैं ना, आत्माएं हैं, इनके लिए सब कुछ किया जा रहा है। मतलब ये जरूरी है। हम सोचते हैं हमारी क्या आवश्यकता है, हम तो तुच्छ हैं। सूत्र भी यही कह रहा है, तदर्थ एव दृश्यस्य आत्मा। ये जो पूरा संसार है इसका अस्तित्व ही एक बात पर टिका है, मैं, मेरे लिए बना है, ये मेरे लिए बना है, तो इसका मतलब मुझे इसका सदुपयोग करना है। अरे भाई कोई चीज मेरे लिए ही बनी है तो मुझे उसका सदुपयोग करना है। सरकारी कार्यालय मेरे लिए है तो मुझे सदुपयोग करना है। सरकार के लिए थोड़ी है सरकारी कार्यालय, सड़कें सरकार के लिए थोड़ी है, सर सड़कें आम जनता के लिए है। ऐसे ये संसार मेरे लिए बना है, कितनी खुशी की बात है। सोचो सोचो भगवान जो कर रहा है वो उसका उद्देश्य मैं हूं।
मेरे लिए सब कुछ हो रहा है, कितना बड़ा हूँ मैं, कितना विशेष हूँ मैं, और मैं यूँ ही अपना जीवन गंवाते जा रहा हूँ। एक बार अध्यात्म में उतरे तो सही, जो व्यक्ति एक बार अध्यात्म में उतर गया ना, उस व्यक्ति को घमंड तो नहीं होगा, लेकिन हाँ हीन भावना उसमें शून्य भी नहीं रहेगी, शून्य भी हीन भावना नहीं रहेगी, सीना चौड़ा करके घूमेगा, भगवान भी मेरे लिए काम करता है। तदर्थे व दृश्यस्य आत्मा, संसार का अस्तित्व मेरे पर टिका हुआ है, अगर मैं ना होता तो ये संसार बनता ही नहीं। इसलिए एक आत्मविश्वास जगाइए अपने भीतर, क्योंकि प्रकृति का नियम ऐसा कहता है। और व्यास जी लिखते हैं इसके बारे में, दृषि रूपस्य पुरुषस्य कर्म रूपताम आपन्नम दृश्यमिति। कह रहे हैं दृषि रूप देखने वाला जो पुरुष है उसके लिए ये जो दृश्य है ना, पूरा संसार है, उसी के लिए कर्म रूपता को प्राप्त हुआ है। ये तो मूल में बेचारे तीन कण थे, सत्व रजस तमस थे, कहीं था इनका मतलब अपने में ही थे, कोई दिखाई नहीं दे रहे थे, कोई गतिविधि नहीं थी उनमें, बस थे। लेकिन जैसे ही हम आत्माओं के कर्म फल भोगने और हम आत्माओं को सुखी करने के लिए ईश्वर के मन में लक्ष्य उठा, तो उसने सबसे पहले क्रिया रूप किसे किया? अरे उसने इन तीन सत्वरजस तमस को उठाया और कर्म रूपता यानी कि इनमें बदलाव किया, इनमें कुछ क्रिया की और इतना बड़ा संसार बना दिया। यानी कि मूल प्रकृति से कर्म रूप होकर के, क्रिया रूप होकर के, बदलाव होकर के जो ये संसार बना है, ये हमारे पुरुष के लिए बना है। तो कह रहे हैं दृश्य रूप जो पुरुष है, देखने वाला जो पुरुष है, भोगने वाला जो पुरुष है, उसी कल के लिए बस ये पूरा संसार कर्म रूपता में आया है। कर्म रूपता में आ रहा है माने कि बदल करके इस वर्तमान रूप में हमें दिखाई दे रहा है। तदर्थ एव दृश्यस्य आत्मा, और इस संसार का अस्तित्व ही उस पुरुष के लिए टिका है। स्वरूपम भवति इति अर्थः, आत्मा अर्थात स्वरूप। ऊपर आत्मा शब्द आया ना कि इस संसार की आत्मा क्या है। संसार की आत्मा मतलब हम आत्मा नहीं, संसार का अस्तित्व क्या है। वहाँ आत्मा शब्द का अर्थ है स्वरूप, अस्तित्व। तो इस संसार का अस्तित्व क्या, स्वरूप क्या, क्यों? हमारे कारण से, हमारे लिए। बहुत ही छोटा सूत्र है, छोटा भाष्य है, लेकिन भाव बहुत बड़े हैं, जीवन में बड़े काम का है, आपकी निराशा दूर करने वाला है। जब आपको लगेगा कि मेरे लिए बना है, और हमें बड़ी प्रसन्नता होती है जब पिताजी आए और कुछ लेकर के आए और माँ बोले कि तुम्हारे लिए ही तो लेकर के आए हैं, अपने लिए थोड़ी लाते हैं ये कुछ भी, खाने का सामान मिठाई लाना तुम्हारे लिए लाए हैं। सोचो कितनी प्रसन्नता, छोटे बच्चों को तो नहीं पता चलता, नादान होते हैं, ना समझ होते हैं। बड़ी उम्र में अगर हमें पता चल जाए ना कि ये पूरा का पूरा अरेंजमेंट तामझाम मेरे लिए हुआ है, मैं तो खुशी के मारे फूला नहीं समाता। सोचो कोई पूरी पार्टी ऑर्गेनाइज की गई हो और मेरे लिए की गई है, मैं अकेला उसका कारण हूँ, सोचिए कितनी खुशी के मारे मैं घूमूँगा इधर उधर सबसे मिलूँगा। तुम्हें पता है पार्टी मेरी है, तुम्हें पता है ये कार्यक्रम मेरे लिए हुआ है। इसीलिए तो शादियों में दूल्हा अपनी अलग ही उसकी मांगे होती हैं। ऐसा होगा, उसे पता है कि भैया तुम्हारे लिए तो पूरा शादी का आयोजन है और तुम एक बार नाराज़ हो गए तो जो चाहे मनवा सकते हो। तुम कहो ये होना है तो ये होगा, वो होना है तो वो होगा, जो दूल्हा चाहेगा वो होगा उस दिन। क्यों? क्योंकि एक बार दूल्हा चला गया ना तो सारा का सारा कार्यक्रम व्यर्थ हो जाएगा। इसलिए उसे मनाने के लिए कुछ भी किया जाएगा उस दिन। आप इस पूरे संसार के दूल्हे हैं, चाहे मतलब मैं आत्मा की बात कर रहा हूँ, स्त्री पुरुष कोई भी हो सकते हैं, पर आप इस संसार के तामझाम जितना हो रखा है, पूरा शामियाना लगा हुआ है, पेड़ पौधे प्रकृति, इसके दूल्हे आप हैं। महत्व समझिए अपना, इसका उपयोग अच्छे से कीजिए। जिस लिए ये पूरा का पूरा आयोजन किया गया है उस आयोजन से भरपूर लाभ लीजिए, सुखी रहिए यहाँ भी, और इसके बाद की भी तैयारी रखिए, जिसको हम मोक्ष कहते हैं। आइए अगला बाईसवां सूत्र देखते हैं। बाईसवां सूत्र कहता है कृतार्थम प्रति नष्टम अपि अनष्टम तद अन्य साधारणत्वात्। अब एक प्रश्न मन में उठता है, अच्छा ये संसार मेरे लिए है, इसका मतलब जब मुझे मुक्ति मिल जाएगी तो ये संसार तो समाप्त हो जाएगा। भाई मेरे लिए था ना संसार, और मुझे अगर मुक्ति मिल गई तो तो संसार का कोई मतलब रह जाएगा क्या? नहीं, फिर तो संसार नष्ट हो जाना चाहिए। पर नहीं, कह रहे हैं हाँ नष्ट हो जाएगा, पर केवल मेरे लिए, केवल मेरे लिए नष्ट होगा, सबके लिए नहीं होगा। कह रहे कृतार्थम प्रति, जो व्यक्ति कृतार्थ हो गया है, जो आत्मा, जो पुरुष, जो जीव कृतार्थ हो गया है, कृतार्थ मतलब उसने अपना अर्थ, अर्थ यानी कि लक्ष्य, एम, उद्देश्य कृत कर लिया। कृतार्थ का अर्थ होता है जिसने अपना अर्थ यानी कि उद्देश्य कृत कर लिया, पा लिया अपना उद्देश्य, अपने एम तक पहुँच गया जो, ऐसे व्यक्ति को कहते हैं, ऐसी आत्मा को कहते हैं कृतार्थ। कर लिया जो करना था, पा लिया जो अर्थ पाना था। ऐसे कृतार्थ के प्रति नष्टम, ऐसी उस कृतार्थ आत्मा के प्रति ये संसार नष्ट हुआ समझिए, क्योंकि एक बार मैं संसार से गया तो मेरे लिए तो संसार ही नष्ट हुआ ना। आप कल्पना करके देखिए, कई बार हम बेहोश हो जाते हैं, क्या मेरे लिए संसार का कोई अस्तित्व रहता है? मेरे लिए संसार का कोई अस्तित्व नहीं रहता, मेरे लिए संसार समाप्त समझिए। थोड़ी देर बाद फिर आँखें खुलती हैं, फिर लगता है नहीं संसार तो है। अरे संसार है क्योंकि मैं हूँ, मैं देखने वाला हूँ, तो मेरे लिए ये संसार किसी काम का नहीं रह जाता। या मैं यूँ समझूं कि जो संसार मुझ आत्मा से जुड़ करके और मुझे यहाँ अच्छे बुरे कर्मों का फल दे रहा है। इसी से बंधन से तो छूटना है हमें, क्योंकि हमारे दुखों का कारण है ये संसार और मैं दोनों मिल जाना। जब ये मेरी समस्याओं का कारण है तो इससे छूटना है ना मुझे। इससे छूटना है तो जब मैं छूट जाऊँगा तो मेरे लिए तो संसार नष्ट हो गया ये। मतलब मुझे बंधन में थोड़ी डालेगा फिर। भाई ऐसे समझिए कि जैसे मान लीजिए बारिश हो रही हो, बारिश में सब भीग रहे हैं, कुछ लोग परेशान हो रहे हैं और सब अपने अपने इंतज़ाम कर रहे हैं, लेकिन एक व्यक्ति ऐसा है जिसको बारिश भिगोती ही नहीं है। मान लीजिए कोई ऐसा हो जिसको बारिश नहीं भिगोती हो, जिसको आग जलाती ना हो। ऐसे हॉलीवुड में बड़े कई कैरेक्टर दिखाए जाते हैं। एक फ़िल्म आई थी ब्रह्मास्त्र, उसे आग से डर ही नहीं लगता, आग से जलता ही नहीं है वो। अब सोचिए जो व्यक्ति आग से जलता ही ना हो वो क्या कहेगा, मेरे लिए थोड़ी है ये आग, मेरे लिए तो इस आग का होना ना होना एक जैसा है। भाई जल रही है पर मुझे थोड़ी जला रही है, मुझे नहीं जला रही तो मेरे लिए तो ये आग न जैसी समझिए, है ही नहीं समझिए, क्योंकि मेरे पर असर ही नहीं डाल रही है। बस उसी बात को ये कह रहे हैं। ऐसे हम बहुत प्रयोग करते हैं अपने जीवन में कि बारिश हो रही है मुझे नहीं भिगो रही, तो हम क्या कहते हैं, मेरे लिए बारिश का होना ना होना एक जैसा है। मान लीजिए कहीं पर बारिश हुई, हमारे खेत में सूखा पड़ा है, हमारे खेत में पड़ी ही नहीं, हुई ही नहीं बारिश, या यूँ समझिए कि बारिश हुई लेकिन मैंने कोई फ़सल लगाई ही नहीं थी, मैंने सोचा पाँच दिन बाद बीज बोऊँगा, अब बारिश हो गई पहले ही, बीज अभी तक बोया नहीं। मान लीजिए कोई फ़सल ऐसी हो जिसके लिए बीज बोने के बाद में पानी की ज़रूरत पड़ती हो, तो आदमी इस आशा में होगा कि बीज लगाऊँगा बारिश हो जाएगी, बहुत अच्छा फ़सल होगी। अब बारिश हो गई पहले ही, तो किसान क्या कहता है, मेरे लिए तो बारिश हुई ना हुई एक जैसी, मेरे लिए तो ना हुई जैसी, समझिए। ऐसे ही संसार में रह करके जिसने अपना उद्देश्य पूरा कर लिया, यानी कि जो व्यक्ति मोक्ष में चला गया, उसके लिए यह संसार नष्टम, नष्ट हुआ समझिए। पर कह रहे हैं अपि अनष्टम, नष्टम अपि अनष्टम, नष्ट होकर भी अनष्टम, सच में नष्ट नहीं हुआ है। मेरे लिए ठीक है, आप में से किसी को मुक्ति की योग्यता मिल गई, भगवान आप पर कृपा करे कि आप जल्दी ही उस मोक्ष के अधिकारी बने। अगर आपको मोक्ष की स्थिति मिल गई तो आपके लिए संसार नष्ट होगा, पर कह रहे हैं फिर भी अनष्टम, पूरी तरह से नष्ट नहीं होगा। क्यों? अरे तद अन्य साधारणत्वात्, उसके अन्यों के लिए सामान्य रहने से, बाकी भी तो जीवात्माएँ हैं, कोई अरबों जीवात्मा इस संसार में है, उनके लिए तो अभी सामान्य स्थिति है ना, वो तो बेचारे अपने रास्ते में है अभी, और जब वो अपने रास्ते में तो उनके लिए तो संसार को रहना पड़ेगा ना, उनके लिए संसार अभी भी है, मेरे लिए नष्ट हुआ है बस, क्योंकि मुझ पर अब वो बंधन नहीं डाल रहा है अपने।
अब मुझे वो अपने बंधन में बाँध नहीं रहा है, इसलिए मेरे लिए संसार नष्ट हुआ समझो, पर अनष्टम फिर भी संसार अभी है। क्यों है? क्योंकि अन्य जो जीवात्माएँ हैं उनके लिए साधारण स्थिति होने से, उनके लिए भी नॉर्मल है, वो भी मुक्ति के योग्य नहीं बने, उन्हें तो इसी संसार में जीना है, उनके लिए तो संसार अभी भी है, उन्हें अभी भी बंधन में डाल रहा है, उन्हें अभी भी सुख दुख दे रहा है, तो उनके लिए संसार अभी भी है, वो भी, भी संसार में। तो इसलिए सूत्र बड़े सरल शब्दों में समझाता है, कहते हैं जो व्यक्ति मोक्ष में चले गए, मतलब योग्यता बन गई है, उनके लिए संसार नष्ट हुआ समझो, और जो नहीं है उनके लिए अभी भी संसार है, बना हुआ है। भाष्य देखते हैं वेदव्यास जी क्या कहते हैं। महर्षि वेदव्यास जी कहते हैं कृतार्थम एकम पुरुषम प्रतिदृश्यम। इस भाष्य को समझे उससे पहले हम एक सिद्धांत समझ लेते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि आत्मा परमात्मा का अंश है और आत्मा एक ही है सबकी, यानी हम सबकी, आपकी और मेरी आत्मा एक ही, अलग-अलग नहीं है। ऐसा कुछ लोग मानते हैं, ऐसा किसी कुछ पुस्तकों में पढ़ने को आपको मिल जाएगा, ऐसे कुछ लोग आपको कहते हुए मिल जाएँगे कि आपकी आत्मा और मेरी आत्मा दोनों एक ही तो हैं, अंतर थोड़ा ही है। लेकिन वेदव्यास जी इस बात का पूरी तरह से खंडन कर रहे हैं। वेदव्यास जी स्वयं कह रहे हैं कि एक व्यक्ति जो मोक्ष का अधिकारी बना है उसके लिए ये संसार नष्ट हुआ है, बाकियों के लिए नष्ट नहीं हुआ। अब बाकियों से मतलब, बाकियों से मतलब बाकी अन्य आत्माएँ अलग हैं, उनका अस्तित्व अलग है। भाई एक सूत्र हमें यह भी तो समझा रहा है कि इसका मतलब आत्माएँ बहुत सारी होती हैं, तभी तो मेरे लिए संसार अलग स्थिति में, दूसरे के लिए अलग स्थिति में। इससे पता चलता है आत्माएँ बहुत सारी होती हैं, हम सब एक नहीं हैं। चलिए भाष्य देखते हैं। भाष्य में कहते हैं वेदव्यास जी, कृतार्थम एकम पुरुषम प्रति दृश्यम नष्टम। जो कृतार्थ हो गया है, जिसने अपना लक्ष्य पूरा कर लिया है, उस पुरुष के लिए ये दृश्य अर्थात ये संसार नष्टम, नष्ट हो गया है। लेकिन अपि फिर भी न, अर्थात नाशम प्राप्तम, नाश को प्राप्त हो गया है, नष्ट हुआ समझिए, लेकिन अपि अनष्टम, फिर भी नष्ट नहीं हुआ। वही ऊपर वाले सूत्र को ही लिख रहे हैं नीचे, तदन्य पुरुष साधारणत्वात्, बाकी पुरुषों के लिए भी संसार सामान्य है। क्यों? क्योंकि कुशल, कुशलम पुरुषम प्रति नाशम प्राप्तम अपि अकुशलान पुरुषान प्रति न कृतार्थम। अरे जो व्यक्ति झाड़ियों में से निकल रहे हैं, मान लीजिए सौ लोग झाड़ियों के बीच से निकल रहे हैं, कांटे बिछे हुए हैं, एक ने जूते पहन लिए, जूते पहन लिए, उस व्यक्ति के लिए कांटे होना ना होना कोई मतलब नहीं रखता, उसके लिए तो कांटे नष्ट हो गए समझो। कोई कहे कांटे हैं भैया, अरे बोले होते होंगे, मेरे लिए किसी काम के नहीं है ये, जूते पहन रखे हैं मैंने। लेकिन बाकी जो निन्यानवे लोग हैं कह रहे हैं उनके लिए तो अभी भी कांटे हैं।
एक व्यक्ति जो कुशल हो गया है, कुशल मतलब प्रवीण हो गया है, जिसने संसार को जान लिया है, जिसने संसार की इस गुत्थी को सुलझा लिया है, उस व्यक्ति के लिए ये कोई समस्या थोड़ी रही है। जैसे किसी व्यक्ति को काम दिए जाए मुश्किल मुश्किल, एक सवाल हल मतलब करने को जब बचपन में दिए जाते थे ना, बच्चों को होमवर्क दिया जाता था, प्रश्न करके लाने हैं तुम्हें, दो और दो कितने होते हैं, चार और तीन जोड़ करके लाओ, पाँच और सात जोड़ करके लाओ, चार और चार जोड़ करके लाओ, दस में बीस जोड़ करके लाओ, बीस में पंद्रह, ये बहुत सारे सवाल दिए जाते थे। तो सोचो जिसको सवाल दिया गया पाँच जमा पाँच करके लाना इसको घर से ऐसे, तो उसके लिए काम है। और अगर कोई आपको दे ये काम तो आपके लिए काम है, <laughs> आपके लिए काम नहीं है। आपको लगेगा मेरी बेइज्जती हो रही है, ये मेरा अपमान है, मुझे ये सवाल दिया जा रहा है, मतलब मेरी ये योग्यता की जा रही है, मेरे लिए ये सवाल सवाल नहीं है। आप उसे कहेंगे ये सवाल है, मेरे लिए नहीं है। किसके लिए? बच्चों के लिए है। ऐसे ही ये दुनिया दुनिया है किसके लिए? जो अकुशल लोग हैं, जो अभी तक क्वालिफाइड नहीं हुए हैं, उनके लिए ये संसार संसार है। लेकिन जो कुशल लोग हैं उनके लिए तो ये संसार समाप्त हुआ समझो, सवाल सवाल ही नहीं रहा। लेकिन अकुशलान पुरुषान प्रति न कृतार्थम, जो अकुशल व्यक्ति हैं, जो कृतार्थ नहीं हुए हैं, कह रहे उनके लिए ऐसा नहीं है। तेषां दृश्ये कर्म विषयताम आपन्नम लभते एव पररूपेण आत्मरूपमिति। कह रहे उनके लिए तो ये संसार अभी भी कर्म रूपेण, अभी भी क्रिया रूप है, अभी भी इसमें सुख दुख चल रहे हैं, और वो सुख दुख उन आत्माओं को लभते, उन आत्माओं को भी सुख दुख दे रहे हैं जो अकुशल हैं बेचारी, अभी क्वालिफाइड नहीं हुई है, योग्य नहीं हुई है। और एव इसी तरह से ही पररूपेण आत्मरूपमिति लभते, उनका अस्तित्व दरअसल आत्माओं के अकुशल होने पर टिका हुआ है। विद्यालय तब तक हैं जब तक लोग अनपढ़ हैं। एक भी दुनिया में व्यक्ति जिस दिन अनपढ़ नहीं बचेगा और नई जनरेशन आएगी नहीं, उस दिन कोई विद्यालय नहीं खुलेगा। इसलिए कह रहे हैं कि पररूपेण संसार का अस्तित्व दूसरे पर आश्रित है। जब तक हम लोग हैं अकुशल, ना समझ, तब तक ये संसार है। आगे चलते हैं, आगे कह रहे हैं अतश्च दृक् दर्शन शक्तियों हो नित्यत्वात् अनादि संयोगो व्याख्यात इति। इसीलिए तो दृक् शक्ति यानी देखने वाली शक्ति कौन? आत्मा, हम। और दूसरी दर्शन शक्ति यानी दिखाने वाली शक्ति कौन? ये संसार, या यूँ कहें कि हमारी इंद्रियाँ, हमारा शरीर। मैं हूँ देखने वाला और प्रकृति से बना मेरा शरीर है दिखाने वाला। इन दोनों के नित्य होने से मैं आत्मा भी नित्य और ये प्रकृति भी नित्य। एक सिद्धांत और समझ लीजिए यहाँ पर, ऋषि दयानंद कहते हैं कि मैं आत्मा अर्थात संसार के सब जीव नित्य हैं, और वो कहते हैं साथ ही साथ परमात्मा भी नित्य है। और वो कहते हैं साथ ही साथ संसार यानी कि प्रकृति जो इस संसार का कारण है वो भी नित्य है, हमेशा से है। तीन चीजें नित्य हैं, कभी नष्ट नहीं होंगी, कभी जन्म नहीं हुआ उनका। इसी को कहते हैं हम त्रैतवाद। अब देखिए, परमात्मा तो नित्य है ही, परमात्मा को तो ये कई जगह पे नित्य लिख आए हैं वेद व्यास जी। मैं ऋषि दयानंद की बात नहीं कर रहा हूं, ऋषि दयानंद अपने से पूर्वज ऋषियों का अनुसरण करते हैं, उनसे इधर उधर नहीं जाते। अब सोचिए, देखिए वेद व्यास जी जो हमारे लिए परम प्रामाणिक हो सकते हैं, परम प्रामाणिक मतलब वेद जैसे प्रामाणिक तो नहीं, पर फिर भी ऋषि हैं, ऋषि दयानंद के पूर्वज हैं। वो क्या कह रहे हैं, दृक शक्ति और दर्शन शक्ति इन दोनों के नित्य होने से, दोनों नित्य हैं, दोनों न कभी जन्म लिया और न कभी मरेंगे दोनों। ये प्रकृति भी नित्य है, संसार नित्य नहीं है, पर जिससे संसार बना है वो प्रकृति नित्य है, और मैं भी नित्य हूं, और भगवान तो नित्य है, उसके बारे में तो कई बार बता चुके हैं। तो त्रैतवाद तो पग पग पर ऋषि दयानंद का सिद्ध हो रहा है। कह रहे हैं कि दृक शक्ति और दर्शन शक्ति के नित्य होने से अनादि संयोग है। अनादि संयोग है यानी ये दोनों मिलते ही रहते हैं, संसार बनता ही रहता है, शरीर बनते रहते हैं, उनमें आत्माएं आती रहती हैं, उनका संयोग होता रहता है। कब से? अनादि काल से, नहीं पता कब से, कोई शुरुआत नहीं है, कोई प्रारंभ नहीं है, बस चल रहा है। ये कह सकते हैं हम, बस चल रहा है, कब से नहीं कहा जा सकता क्योंकि नित्य है। अच्छा, जब सूत्र ऊपर कह रहा है कि जिसने अपना लक्ष्य पूरा कर लिया उसके लिए तो संसार नष्ट हो गया, तो कह रहे हैं कि और भी तो जीवात्माएं हैं। अच्छा, एक बात और सोचिए, जब जीवात्माएं अगर सौ होती, सौ के सौ ने पूरा कर लिया अपना उद्देश्य, तो इसके बाद तब संसार तो नहीं बनना चाहिए। पर ये कह रहे हैं नहीं, अनादि संयोग है, संसार कभी बंद होता ही नहीं। इसका मतलब आत्माएं हम नहीं गिन सकते, इतनी आत्माएं। ईश्वर के लिए भले ही काउंटिंग करना आसान हो, गिनती करना आसान हो, उसे ईश्वर को जरूर पता होगा कितनी है, पर हमारे लिए तो यूं समझिए असंख्य आत्माएं होनी चाहिए, तभी तो ये संसार चलता रहता है। क्योंकि ऐसा कभी नहीं होता कि सब मोक्ष में चलेगा। सोचो कितनी आत्माएं होंगी, कितनी आत्माएं होंगी इस संसार में कि कभी संसार बंद होता ही नहीं है। जबकि एक व्यक्ति को मुक्ति मिलने के बाद छत्तीस हजार बार दुनिया का बनना और बिगड़ना उसके लिए बेकार हो जाता है। इसलिए आत्माएं बहुत सारी हैं, ये इस बात से सिद्ध होता है। ईश्वर, जीव, प्रकृति अनादि हैं, ये इससे सिद्ध होता है। नित्य है, ये सिद्ध होता है। संसार कब से बन रहा है? अनादिकाल से, ये इस पंक्ति से सिद्ध होता है। छोटी सी बात, लेकिन हमारे सिद्धांतों को स्पष्ट कर देती है। आगे कह रहे हैं तथा च उक्तम, क्योंकि कहा भी गया है, शास्त्रों में कुछ कहा है। क्या कहा है? धर्मीणाम अनादि संयोगात धर्म मात्राणाम अपि अनादि संयोग।
कह रहे हैं धर्मियों के अनादि संयोग होने से, धर्मियों के अनादि संयोग होने से, धर्मी अर्थात प्रकृति के तीन गुण जिन्हें धर्मी कहा गया है, क्योंकि धर्म कहते हैं क्वालिटी को, और क्वालिटी किसमें है? इस संसार में जितनी क्वालिटी हमें दिखाई दे रही है, धर्म हमें दिखाई दे रहे हैं, वो क्वालिटी दरअसल बेसिक रूप में किसमें है, मूल रूप में कहाँ से आई वो? वो आई सत्व रजस तमस से। तो जो भी धर्म हमें संसार में दिखाई दे रहे हैं, उन धर्मों को धारण करने वाले, वो धर्म किसके भीतर हैं? तो कह रहे हैं प्रकृति के भीतर हैं, उसी को कहा जाता है धर्मी। जैसे जिसके पंख हैं उसे कहा जाता है पंखी, यानी पक्षी, पक्ष हैं क्योंकि उसके। ऐसे ही जिसके धर्म है उसे कहा जाता है धर्मी, यानी प्रकृति के तीन कण सत्व रजस तमस। इन धर्मियों के अनादि संयोग से ये धर्मी अर्थात सत्व रजस तमस आत्मा के साथ अनादि रूप से संयोग हो रहे हैं, संयुक्त हो रहे हैं, जुड़ रहे हैं और नए नए शरीर बन करके संसार चल रहा है लगातार। तो धर्मियों अर्थात सत्व रजस तमस का पुरुष के साथ अनादि संयोग होने से धर्म मात्राणामपि अनादि संयोग, धर्मों का भी अनादि संयोग है। तो देखिए प्रकृति से क्या-क्या नए धर्म उत्पन्न हुए हैं। प्रकृति से बना महत्त्व यानी कि बुद्धि, प्रकृति से बना अहंकार, प्रकृति से बनी हमारी इंद्रियाँ, प्रकृति से बना हमारा मन, ये प्रकृति के ही तो धर्म हैं। अरे जब प्रकृति संसार से अनादिकाल से जुड़ रही है तो प्रकृति के धर्म यानी मन, बुद्धि, इंद्रियाँ, चित्त, ये भी तो अनादिकाल से जुड़ रहे हैं। कोई अंत नहीं है, कोई शुरुआत नहीं है। बस एक बार हम अपना लक्ष्य पूरा कर लें, फिर हमारे लिए यह संसार बंधन का कारण नहीं रहेगा। हमारे लिए संसार नष्ट हुआ समझिए, हमारे लिए अब कोई दुख का कारण नहीं बचेगा। लेकिन संसार नष्ट हो जाएगा सच में, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बाकी जो आत्माएँ उनके लिए अभी भी संसार एग्जिस्ट करता है, उन्हें अभी भी बंधन में डालता रहेगा, उन्हें दुख देता रहेगा। चलिए तेईसवां सूत्र हम पढ़ेंगे, लेकिन आज नहीं कल, क्योंकि आप लोगों के प्रश्न बहुत सारे होते हैं, इसलिए कक्षा को यहीं विराम देते हैं। प्रश्नों का स्वागत है।